दोस्तो आज 4 जनवरी का दिन है यानि की वर्ल ब्रेल डे के रूप में इसे मनाया जाता है इससे जुड़े हुए पांच फैंच 1998 में नासा ने एक स्पेस्क्राफ्ट लॉँच किया था जिसका नाम दी स्पेस्वन था जिसे एक एस्टिरोइड और बोरिलीज को विजिट करने के लिए बनाया गया था इस एस्टिरोइड का नाम 9969 ब्रेल डखा गया था लुइस्टैल की अक्नॉलिजमेंट में 1819 में फ्रेंच आर्मी में braille communication का यूज़ करना शुरू किया था वो रात के अंधेरे में बिना बात किया और candles की यूज़ किये बिना scout यूज़ करते था Science and Mathematics के लिए different तरह का braille system होता है जिसे निमित code कहा जाता है The Braille Institute हर साल 1400 blind students की braille skills को complete करने के लिए competition organized करता है जिसमें US और Canada के students apply करते है Last में एक बहुती strange fact जो आपको ज़रूर हैरान कर देगा कि एक normal sighted person 300 words per minute की रफ़तार से किताब को पढ़ता है लेकिन एक सक्षम braille learner 400 words per minute की रफ़तार से किसी भी किताब को खड़म कर सकता है ज़े